अगर आपको क्रिकेट में योकर डालना आता है तो समझ जाना कि आपके पास एक ऐसा हतियार है जिससे आप बड़े-बड़े बैट्समेन को आसानी से डारा सकती हो क्रिकेट में योकर को एक बहुत ही खतरनाक डिलेवरी मानी जाती है पर मैंने काफे साले बॉलर्स को देखा आपको योकर डालना नहीं सीख पाते क्योंकि योचे के छे बॉल योकर डालना बहुत ही मुश्किल काम है बड़े-बड़े इंटरनेशनल प्लेयर्स भी नहीं डाल पाते पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको योकर की प्रैक्टिस कैसे करनी है और योकर की प्रैक्टिस करते वक्त आपको कीन-कीन चीजों का ध्यान रखना है तो यह टपिक मैंने इंस्टर्गाम से पिक किया है अगर आपने इंस्टर्गाम में फॉलो नहीं किया है तो हमारा यूजर नेम क्रिकेट बायो वन तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू कर दें तो हमारी फर्स्ट टिप है एम यॉर टार्गेट तो आज के इस वीडियो में आपको बहुत ही मज़े डाल रिल बताने वाला जिससे आपकी यॉकर काफी हद तक इंप्रूव होगी तो जैसे रही कि आपको पता है कि यॉकर डिलेवरी बैट्समेन के पैरों के आसपास गिरत कि यह मेरे बैट्समेन के पैर है जो मुझे आज मैच में खिलने वाला है तो इस इन पैरों के बीच में में एक सरकल बाला लूँगा बिल्कुल इस तरीके से यह रा मेरा यह यह सरकल है यह मेरा अब यह सरकल मेरा टार्गेट रहेगा अब प्रैक्टिस करते वक्त मेरी मैं आपको ये ड्रिल करके दिखा देता हूँ इस तरह प्रैक्टिस करने से मुझे मेरा टार्गेट पता रहा कि बॉल मुझे डालनी कहां पर है और बॉलिंग करते वक्त मेरा फोकस भी भटकेगा नहीं क्योंकि मैंने सरकल इसलिए ड्रॉ किया है कि मेरा फोकस इस सरकल पर बना रहे अगर आप बिगनर हो तो ये ड्रिल करना थोड़ा मुझकिल है पर आप जितनी प्रैक्टिस करोगे उतनी आपकी योकर परफेक्ट होगी तो इस ड्रिल को ट्राई जरूर करना तो हमारी सेकेंड टिप है रिलीज बॉल लेट तो अगर आपको परफेक्ट योकर डालना सीखना है तो आज के इस वीडियो में आपको एक सिक्रेट बताने वाला हो तो जब हम बॉलिंग करते हैं तब ये बॉल हमारे हाथ से कब निकलती है कब रिलीज होती है जब ये हाथ हमारे कान के पास आता है तब ये बॉल हमारे हाथ से रिलीज होती है और अकसर सारे बॉलर यही करते हैं पर अगर आपको योकर डालना है तो इस बॉल को थोड़ा लेट रिलीज कीजिए आपके कानों के पास से मत कीजिए थोड़ा सा आगे जाने दो हाथ को फिर रिलिस कीजए ज्यादा भी आगे माँ जाने देना फिर वो बाउंसर हो जाएगी थोड़ा सा लेट रिलिस कीजए इससे उस बॉल को एक अच्छा एंगल मिलेगा और वो बॉल सिधा बैटसमेन के पेरों पे जाके फिनिश होगी और इससे आपकी पेस में भी इंक्रीमेंट आपको दिखेगा तो यह छोटी-छोटी चीजों पर अगर आप ध्यान रखोगे तो इससे आपकी बॉलिंग पर वो काफी बड़ा इंपक्ट डालेगा तो इसको ट्राइज जरूर करना तो हमारी third tip है grip जैसे हम normally ball को पकड़ते हैं उसी तरीके से हम इस tennis ball को पकड़ेंगे तो यह जो हमारी टाइट पकडने से बॉलिंग में ज्यादा कंट्रोल मिलेगा पर ऐसा नहीं होता है अगर टाइट पकड़के आप बॉलिंग करोगे तो बॉल फिर सीधा स्लोट में गिरीगी और कोई भी बैट्समेन उसे असानी से 6 मार सकता है तो इस बात का ध्यान रखना बॉलिंग करते उनका decision वो چेंज करते रहते बॉलिंग करते वह कभी सूचते हमें ब्हूंसर डालना ऑख सुचते आमें स्क्राद डालना है अहांर आपको लेने से पहले ही आपको डिसाइड कर लेना है कि मुझे यह कर डालना है और रउनअप लेते समय अपना अपना अपकू आप फोको ज़रूर करना और यह खेल पूरा माइंडसेट का है जैसे आपका माइंडसेट रहेगा वैसे आप बॉल फेक होगी तो आज के इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं इस वीडियो के रिलेटर अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो वहां अब मैं आपको रिवेट करके आपकी हेल्फ करूँगा और आप मुझे कमेंट करके यह भी बताओ कि आपको नेक्स वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए और मेरे चैनल को यहां से सब्सक्राइब कर लिजे कि मैं ऐसे ही इंट्रेस्टिंग कॉंटेंट लागते रहता हूँ थैंक यू फो ओजिक मैं वीडियो